अमेरिका में हुए 9-11 आतंकी हमले को आज 23 साल हो गए है पूरा अमेरिका इस हमले की बर्सी मना रखा है लेकिन अब ऐसा ही हमला यूक्रेन रूस पर करना चाहता है और इसके लिए उसे अमेरिका से मंजूरी भी मिलने की उमीद है लॉंग रेंज हत्यारों को लेकर बाइड रूस के दो सूपरसॉनिक सुखोई 35 फाइटर जेट टेक आउप करते हैं एक बड़े अटाक मिशन की तैयारी है दोनों फाइटर जेट पर मिसाइल लोड है और अब टार्गेट की तलाश हो रही है आस्मान के बाद समंदर देखिए ये रूस के एड्मिरल गोशकॉफ क् इसमें लगे एर डिफेंस सिस्टम को चेक किया जा रहा है ये फ्रिगेट, कलिब्र और जिर्कॉन जैसी मिसाइलों से लैस है हर हत्यार को अजमाया जा रहा है बताया गया है कि ये बड़े टार्गेट पर हमले की तैयारी है उदर जमीन पर पुतिन ने अपनी ओनिक सेंटेशिप टूस मिसाइल को लाँच करने की तैयारी कर ली है ये मिसाइल 800 किलूमीटर तक बार करती है पुतिन ने अमेरिका को अपना पंजा दिखा दिया है पुतिन के पंजे की ताकत को अमेरिका डिकोड कर रहा है पुतिन के पंजे की पहली उंगली में उनकी एर पावर है दूसरी में उनकी नौसेना है तीसरी उंगली रूस की मिसाइल पावर है चौती उंगली में इरान है जिसकी तरफ से पुतिन को ड्रोन और मिसाइल सप्लाई तेज करने का दावा किया गया है और पांचवी उंगली का मतलब है शी जिन पेंग यानी चीन पुतिन अमेरिका को बताना चाहते हैं कि जब ये पंजा मुठी में तब्दील होगा तो आटम बंब बन जाएगा यानी तब अमेरिका और नेटो का बचना मुश्किल है सवाल है कि पुतिन ने युक्रेन युद के बीच अपना समुदरी बेडा दिखाना क्यूं जरूरी समझा क्यूं पुतिन जंगी जहाजों से अभी मिसाइल फायर करके दिखा रहे हैं इसे दो खबरों से समझे पहली खबर ये कि अमेरिका के राश्चपती जो बाइडन ने इशारा किया है कि वो युक्रेन को रूस के अंदर लंबी दूरी के हत्यारों से हमली की मंजूरी दे सकते हैं जेलेंसकी इसकी इजाज़त बार-बार मांग रहे हैं इस पर पुतिन के उपविदेश मंत्री सरगई रैपकोव ने कहा कि अगर रूस के अंदर अमेरिका से मिले लंबी दूरी वाले हत्यारों से हमला हुआ तो रूस इसका जवाब देगा इसकी शुर्वात वो युक्रेन को अमेरिका से मिले अटैकम, रॉकेट और मिसाइल और उसके गोदाम को तभा करके करेगा ये पुतिन का बाइडन और पूरे नेटों को बहुत ही खतरनाक और युद्ध का दायरा बढ़ा करने वाला मेसेज है इसकी टाइमिंग समझेने की ज़रूरत है युक्रेन को लेकर बाइडन अचानक एक्टिव होए हैं और इसलिए उन्हों अपने विदेश मंत्री को युक्रेन भेजा एक तरफ अमेरिका और बटेन के विदेश मंत्री ट्रेन से कीप पहुँचे और दूसरी तरफ पुतिन के जंगी बेड़े आगुगल रहे हैं एक तरफ नेटों के दो बहुत ही मजबूत देश और परमानू बंबनाने वाले देश के विदेश मंत्री हैं तो दूसरी तरफ रूस और चीन की सेनाय मिलकर अभ्यास कर रही है ये दो तस्वेरे साबित करती हैं कि इस वक दुनिया इन दो सबसे खतरनाक अजेंडे में फस चुकी है चीन और रूस की एक्सेसाइस पांच समंद्रों में हो रही है नाम है ओशियन दोहजार चौबिस इसमें प्रशांत महसागर, आक्टिक महसागर, भूमद्र सागर, बाल्टिक सागर और कैस्पिन सागर इन पांचों जगा के आसपास खासकर भूम अद्दे सागर, बाल्टिक सागर और प्रशांत महसागर के आसपास अमेरिका के बहुत सेड़े हैं पुतिन बताना चाहते हैं के चीन और रूस मिलकर चाहे तो इस बड़े इलाके में अमेरिका को कंट्रोल कर सकते हैं कि निम प्रिव्लेकाईथ सील वायनमर्सकोवा फ्लोटा, चास्टे डाल्नी इवायन ट्रांस्पर्टने अवियाची व अत्रबोत के प्रक्टिचिसकिग देस्थी तक ज़ उचास्थवेट करबली इअवियाची नरोद्ना अस्वबादितिलने अर्मी किताय अमेरिका भी इस बात को समझ चुका है कि एक तरहां से दुनिया भर में अमेरिका के अट्डों को घेड़ने की एक कोशिश की जा रही है और इसमें पुदिन की मदद कर रहे हैं चीन के राष्टपती शी जिन पिंग इस युद अब्यास में सिर्फ रूस के ही 90,000 सैनिक शामिल है 400 से ज्यादा शिप है यानि रूस और चीन की नेवी मिला कर बड़ा चैलेंज पेश कर रहे हैं 125 से ज्यादा विमान है यानि सुखोई, मिग और बाकी बड़े बॉमबर भी शामिल है इस युद अब्यास में आर्टिलरी यानि तोप और बक्तरबंद गाड़ियों को मिला कर 750,000 वेपन सिस्टम भी शामिल किये गए हैं ये रूस की तरफ से एक बड़ा कदम है क्योंकि रूस की पूरी वार मशिनरी जब युक्रेन में तबाही मचा रही है और साथ में रूस के अंदर कुर्स का फ्रंट भी लगतार आक्टिव बना हुआ है वह युक्रेन के साथ खतरनाक जंग चल रही है तब 90,000 सैनिकों और इतने बड़े-बड़े हत्यारों को युद अब्यास में लगा देना ये पुतिण की तरब से कोई बड़ी खतरनाक चाल बताई जा रही है वह युद एफ लगतार आक्टिव बना है अमेरिका ने परशांत महासागर में आक्स यानि बिटेन और आस्टेलिया के साथ अपनी पार्टनर्शिप को मजबूत किया है इन दोनों देशों के बीच परमानू पंडुबी को लेकर डील हो रही है और यही बात पुतिन और चीन दोनों को परिशान कर रही है अमेरिका क्या चुपा है कि उपरशांत महासागर में चीन के ख्वाब को चकना चूर करने के लिए आस्टेलिया को परमानू पंडुबी देगा इसलिए पुतिन और जिन्पिंग के भरोसे मंद अफसर और मंत्री इस वक्त बहुत आक्टिव हो चुके है सेंट पीटर्जबर्ग में ये मीटिंग देखिए रूस के सुरक्षा परिशत के सचिफ सरगई शोईगू की मुलाकात चीन के सेंट्रल कमिशन के निदेशक वांग यी से हुई और इस बैठक को लेकर अमेरिका भी समझ रहा है कि उसके खिलाफ बहुत बड़ी साज़िश हो रही है वैसे देखा जाए तो चीन और रूस की दोस्ती मजबूत करके पुतिन नहीं बाइडन को नहीं गे रहा है युक्रेन को लेकर डॉनल्ड ट्रम्प ने भी बाइडन की सरकार और उनकी वाइस प्रेजिदेंट कमला हैरिस को कूप खरी-खोटी सुनाई है प्रेजिदेंशल डिबेट में ट्रम्प ने क्या कहा और कमला हैरिस ने क्या जवाब दिया दोनों की बहस काफी दिल्चस्प है और फो ते घू आज्ए प्रेजिदे दिल्चस्प घवाथा प्रेजिदेंशल फे लाइस्टार्ट्स की जवाभ लॉन पर यवाफ इवाब जा सोफेजिदेंशल एक है लिएफ इल्या है वाभ टेस्ट उवाब गथे खिल्चस्पल लॉजज में वह दो अवाब है खेर अमेरिका में राश्टपती पत के चुनाओं में अभी वक्त है लेकिन पुतिन ने अमेरिका को हिलाने की कोशिश अभी से शुरू कर दी है पुतिन ने बता दिया है कि उकरेन ने अगर F-16 और अटाकम जैसे लॉंग रेंज वाले हत्यार का इस्तिमाल किया और रूस के अंदर तबाही मचाई तो बाइडन बहुत ज्यादा पच्टाएंगे इसलिए ट्रॉम्प से लेकर बाइडन का हर विरोधी युक्रेन यूद को लेकर अमेरिका की मौजूद सरकार को आड़े हातों ले रहा है का जा रहा है कि जेलिंस्की को बचाने के लिए अमेरिका अपकंगाल होने को तयार है जेलिंस्की को बचाने के लिए अमेरिका अपना सब कुछ दाओं पर लगाने को तयार है और इसलिए अब अमेरिका ने जेलेंस्की के बैंक खाते में 21 मिलियन डॉलर से ज्यादा की रकम डालने का फैसला किया है रूपेया में बदलेंगे तो ये रकम 1,75,000 करोड यानी पॉने 2,00,000 करोड उपे होंगे जो अब जेलेंस्की को मिल सकते हैं 1,75,000 करोड उपे से बाइडन पुतिन को रोकना चाहते हैं रूस को हराना चाहते हैं मुनेटो को पुतिन के घुस्से से बचाना चाहते हैं कीव पर हमले हो रहे हैं हार कीव पर खबजा करने के लिए पुतिन तयार बैटे हैं उदेशा में रोज मिसाइल गिर रहे हैं, वोक्रोसक और पुलतावा पुतिन का नया टार्गेट बन चुके हैं, लेकिन बाइडन तो हत्यारों की शकल में जेलेंस्की पर डॉलर की बारिश कर रहे हैं, दमागों के भी जेलेंस्की को बार-बार लिफ्ट कराने की कोशिश च ट्रेलर पुतिन ने दिखा दिया है